हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study number 1 पे। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का study number 1 के यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हो दोस्त, एक बार से जरूर से कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। फिर हम आगे चलेंगे अपने टॉपिक की ओर, जो कि हमारा है पर्यावरण। दोस्तों इसी बीच में हम कुछ बोलना चाहता हूँ कि बुलंद हो हौसला तो मुट्ठी में हर मुकाम है, मुश्किलें और मुसीबतें तो ज़िंदगी में आम है। बुलंद हो हौसला तो मुट्ठी में हर मुकाम है, मुश्किलें और मुसीबतें तो ज़िंदगी में आम है। जिंदा हो तो ताकत रखो बाजुओं में लहरों के खिलाफ तैरने की, जिंदा हो तो ताकत रखो बाजुओं में लहरों के खिलाफ तैरने की, क्योंकि लहरों के साथ बहना तो लाशों का काम है, क्योंकि लहरों के साथ बहना तो लाशों का काम है। दोस्तों आर के आर्ट्स के द्वारा लिखा गया है और उम्मीद चाहूँगा कि आप भी इसी प्रकार से हमें मोटिवेशन के रूप में लिखते रहें और हम आपके ही प्यार के बदौलत यहाँ पर खड़े हो पाते हैं, नहीं तो हमारी इतनी औकात नहीं है कि आपके सामने खड़ा हो पाऊँ। दोस्तों चलते हैं आज अपनी क्लास की ओर, जो कि है पर्यावरण से संबंधित। दोस्तों इसके पहले हमने पर्यावरण का सिलेबस बता चुका हूँ, जो कि फर्स्ट पार्ट में है, और हमने प्लेलिस्ट भी बना चुका हूँ। प्लेलिस्ट में जाकर के आप चैप्टर वाइज एक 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 पार्ट वाइज आप वीडियो को देख सकते हैं। इसके पहले हमने बता चुका हूँ, जो कि कह सकते हैं कि पारिस्थितिकी तंत्र से संबंधित, पर्यावरण से संबंधित था। लेकिन आज की हमारी जो क्लास है वो है flora and fauna, जिसे हिंदी में कहा जाता है वन एवं वन्य जीव। यहाँ से Group D में, पिछले Group D में जाकर देख लीजिएगा, यहाँ से दो तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हालांकि यहाँ से हम वन को आज कंप्लीट करेंगे, फिर इसके आगे हम वन्य जीव को कंप्लीट करेंगे। हालांकि इससे तो कम, लेकिन इससे तीन चार क्वेश्चन, हालांकि बहुत बड़ा सिलेबस नहीं है, लेकिन इससे तीन चार क्वेश्चन क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। और हमारा आगे जो रहेगा वन्य जीव जिसे कहते हैं, वन्य जीव से तो भर भर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हर एक एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन उससे देखने को मिल जाएंगे हर एक सेट में। तो दोस्तों ये भी क्लास इंपॉर्टेंट है, इसके आने वाले अगले भी क्लास इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यह क्लास थोड़ी सी डिले इस प्रकार से हो जाती है क्योंकि लाइट की थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है, लाइट नहीं था, इसके लिए थोड़ा सा आ, दिक्कत हो जाती है। हालांकि देखते होंगे हम जब ऐसी तैसी वीडियो होती है, जब लाइट नहीं रहती है तो हम बाहर से वीडियो बना लेते हैं। लेकिन हम आज चलते हैं अपने क्लास की ओर, देखते हैं इसमें क्या क्या सीखने को मिलता है। देखिए सबसे पहले हमारी जो टॉपिक है, टॉपिक पे हम टिक लगा देते हैं। क्या है हमारा है वन एवं वन्य जीव। लेकिन हम वन्य जीव अगली पार्ट में कंप्लीट करेंगे। आज हमारा क्या है, वन है। अब वन से हम जितने भी क्वेश्चन बनेंगे और विथ मैप, मैप से यहाँ पर देख लीजिएगा, मैप बनाया है, सुंदर है, लग रहा है ना सुंदर, हाँ लग रहा होगा, हमें मालूम है। तो मैप बनाया हूँ और मैप से रिप्रेजेंट करवा के बताऊँगा और हमेशा के लिए याद हो जाएगा। सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं और अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। दोस्तों हमारी कहानी वहाँ से शुरुआत होती है कि जो हमारी पर्यावरण है, पर्यावरण कह सकते हैं एक प्रकार से मनुष्यों के जीवन के लिए और पेड़ पौधों के जीवन के लिए, यानी कि सभी प्रकार से संतुलन मेंटेनेंस रखने के लिए क्या है हमारी पर्यावरण का एक प्रकार से कह सकते हैं संतुलन ठीक होना। और इसी के संबंध में जो होती है दो दो साल पर अंतर्राष्ट्रीय बैठक होती है और अंतर्राष्ट्रीय बैठकों में क्या होता है कि हम देखते हैं कि कहाँ की कितना परसेंट वन है और कहाँ की कितना परसेंट वन की में वृद्धि हुई है और कहाँ पे घटा हुआ है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कब की, तो हम सबसे पहले बात करते हैं उन्नीस सौ इक्यासी की। उन्नीस सौ इक्यासी से पहले देखा जाता है कि हमारी वन है, वन में बहुत प्रकार से कमियां आ रही हैं, हमारा कहीं वन प्रदूषण हो रहा है और वनों में कहीं वृद्धि हो रही है और कमी हो रही है। इसी के कह सकते हैं सापेक्ष में एक अंतर्राष्ट्रीय बैठक होती है और उस बैठक में कहा जाता है कि हमारी जो वन की परसेंटेज परसेंटेज होनी चाहिए, वन की परसेंटेज प्रत्येक देश में तैंतीस परसेंट की होनी चाहिए। क्यों तैंतीस परसेंट की होनी चाहिए? क्योंकि यदि हमारा कह सकते हैं पर्यावरण संतुलन बिगड़ेगा तो पूरी समझ लीजिएगा पृथ्वी पर रहने वाले जीव एकदम तबाही तबाही के रूप में हो जाएंगे। तो हमारी पर्यावरण संतुलन के लिए सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या निभाता है? पेड़ पौधा। तो उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय संस्था के द्वारा एक प्रकार से कहा गया, एक प्रकार से निश्चित बताया गया कि यदि पर्यावरण को संतुलन बनाना है तो पेड़ पौधों को वो कह सकते हैं कि तैंतीस परसेंट हिस्सा यानी कि तैंतीस परसेंट भूभाग में पेड़ पौधे का रहना उचित है। यदि तैंतीस परसेंट से कम ही होगा तो कह सकते हैं कि एक प्रकार से पर्यावरण प्रदूषण होने लगेगा। तो उसी के संबंध में यहाँ पर देखिएगा पर्यावरण में वृद्धि की प्रतिशतता कितनी है, तैंतीस परसेंट है। लेकिन यह तैंतीस परसेंट क्या है, यह एक प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय संस्था के प्रति आ, कहा गया है कि तैंतीस परसेंट होना अनिवार्य है। लेकिन क्या सभी देशों में तैंतीस परसेंट है? नहीं, कुछ देशों में कम है और कुछ देशों में अधिक है। तो उसी के संबंध में हम लोग देखेंगे कि जो भारत में प्रतिशतता कितनी है, भारत में कौन से राज्य में अधिक है और पूरे टोटल ओवरऑल यदि भारत की बात करें तो उसमें कितना है। इस प्रकार से जितने भी क्वेश्चन बनेंगे हम इस वीडियो में कवर करने का प्रयास करूंगा। तो दोस्तों देखिएगा हमारी जो वृक्ष है, ये वृक्ष क्या करता है, सी ओ टू देता है और सी ओ टू को ग्रहण कौन करता है, मनुष्य करता है। और मनुष्य फिर सॉरी वृक्ष क्या करता है, ओ टू देता है, ऑक्सीजन देता है और ऑक्सीजन को ग्रहण कौन करता है, मनुष्य, हम हम जैसे जीव करते हैं। और फिर ऑक्सीजन हम लोग क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं और पुनः वृक्ष लेकर के अपना जीवन को यापन करता है। यानी कि जो पर्यावरण है, पर्यावरण क्या करता है, एक प्रकार से संतुलन बना हुआ है। यदि हम इसमें क्या कर दें, ऑक्सीजन की मात्रा में हम कर, क्या कर दें, कमी कर दें और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि कर दें तो क्या होगा, पेड़ पौधे तो बहुत उगेंगे, पेड़ पौधे बहुत उगेंगे, लेकिन मनुष्य क्या, मनुष्य ख़त्म हो जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे। तो इसी प्रकार से या फिर कह सकते हैं कि सी ओ टू कम हो और ओ टू का उत्सर्जन बहुत अधिक हो तो पेड़ पौधे क्या करेंगे, ऑलरेडी ख़त्म हो जाएंगे और मनुष्य ऑलरेडी यहाँ पर रावण के जैसा राज करेंगे। तो यही बात हो गई, यानी कि ये सब जो है मेंटेनेंस है। क्या है पर्यावरण में, क्या है पेड़ पौधा और मनुष्यों के बीच में जो वो स्थिति आदान प्रदान चल रहा है, ये क्या है एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। यदि पेड़ पौधा नहीं रहेगा तो हम नहीं ऑक्सीजन ले पाएंगे और हम नहीं रहेंगे तो पेड़ पौधे ऑक्सीजन नहीं ले पाएंगे। तो यही क्या है हमारी एक स्थिति है। यही इसी स्थिति में क्या हो कह सकते हैं कि एक प्रकार से चेंजेस आने लगा। तब अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने बैठक को बुलाई। अब अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने बैठक में क्या किया, 33% अनिवार्य कर दिया। लेकिन क्या 33% होना सभी जगह अनिवार्य नहीं है? आगे अभी देखेंगे कि 33% से कम कौन से राज्य में कम है, कौन से राज्य में ज़्यादा है। अब आगे चलते हैं, भारतीय वन संरक्षण संस्थान कहाँ पे स्थित है, बहुत बार क्वेश्चन में पूछा गया है। क्या? भारतीय वन सर्वेक्षण संस्थान। आप लोग जानते होंगे कि देवों की नगरी जो उत्तराखंड है, यहाँ पर देखते होंगे, यही देवों की नगरी उत्तराखंड में क्या है, देहरादून है। उत्तराखंड में देहरादून है, हाँ जी, उत्तराखंड में यहीं पे क्या है, देहरादून है। और वहीं देहरादून पर क्या है, भारतीय वन संरक्षण संस्थान है। देखिए संरक्षण संस्थान में क्या कहते हैं कि जो संरक्षण संस्थान है वह संरक्षण संस्थान का कार्य क्या है कि वह यहाँ पर देख लीजिए हम लिखे हैं रिसोर्स सेट टू के उपग्रह के द्वारा, रिसोर्स सेट टू के उपग्रह के द्वारा क्या करता है, एक स्थान से बैठ करके पूरी भारत में जितने भी पेड़ पौधे हैं, जितने भी वन हैं, उसको क्या करता है, मापता है और वन में घोषित करता है और पूरे भारत की परसेंटेजता निकालने का प्रयास करता है। तो वहीं भारतीय वन संरक्षण संस्थान देहरादून का कार्यालय कहाँ पे है, सॉरी भारतीय वन संरक्षण संस्थान का कार्यालय कहाँ है, देहरादून में है। अब इसका निर्माण कब हुआ था, तो वहीं उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में। और ये जो निर्माण होता है यानी कि प्रत्येक जो डाटा देता है भारतीय वन संरक्षण संस्थान जो देहरादून में बैठ करके, वो क्या करता है, वो प्रत्येक दो साल में, प्रत्येक दो साल में क्या करता है कि वन की रिपोर्ट जारी करता है। और वन की रिपोर्ट जारी करने के पश्चात में बताता है कि कहाँ पर वृक्ष सबसे अधिक हैं, कहाँ पर सबसे कम है और भारत की ओवरऑल प्रतिशतता कितनी है। यही बताता है कौन, भारतीय वन संरक्षण संस्थान जो देहरादून में बैठ करके सैटेलाइट रिसोर्स सेट टू के द्वारा देखते हैं। अब देखिए क्या है, प्रत्येक दो वर्ष में वन रिपोर्ट जारी करता है। अब वन रिपोर्ट जारी करता है तो अब इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जो पिछला वन रिपोर्ट आया था वह कब आया था। तो पिछला जो वन रिपोर्ट आया था 2019 में आया था और इसका एक डेट फिक्स होता है जो कि 30 दिसंबर को जारी करता है। 30 दिसंबर को क्या करता है कि 30 दिसंबर को जारी करता है भारतीय वन संरक्षण संस्थान कि कहाँ पर कितना परसेंट है। अब जो 30 दिसंबर को जारी किया था 2019 में, वह कौन सा रिपोर्ट था, वह रिपोर्ट था सोलहवीं रिपोर्ट। कौन सा रिपोर्ट था, तो सोलहवीं रिपोर्ट था। अब देखिए सोलहवीं रिपोर्ट था। अब एक, एक वह कह सकते हैं कि एक रिपोर्ट जारी करने में दो साल लगता है, तो यहाँ से क्या हो गया, बत्तीस बत्तीस साल का ये रिपोर्ट पूरा, मतलब कि अभी बत्तीस साल का रिपोर्ट जारी हो चुका है। अब देखिए, अब जब 30 दिसंबर 2019 को एक रिपोर्ट जारी है तो अगला रिपोर्ट कब आएगा? तो अगला रिपोर्ट आएगा तीस दिसंबर, 30 दिसंबर 2021 को। अब 30 दिसंबर जब वो 2021 को आएगा तो हमको तो अभी तो ये रिपोर्ट आया नहीं है और हमारा एग्जाम इसी कह सकते हैं अगले 2-3 मंथ में हो जाएगा। तो हमको क्या, हमको इसी डाटा के अनुसार में चलना होगा। कौन से? 30 दिसंबर 2019 वाले डाटा के अनुसार ही चलना पड़ेगा। तो सब आज इसी के डाटा के अनुसार हम लोग आगे देखने का प्रयास करेंगे। अब देखिए कि एक क्वेश्चन आप लोगों से बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछना चाहूँगा कि जो भारत की आज़ादी हुई थी 1947 में और अब कितना है 2019, यानी कि 2019 में डाटा जारी किया गया है। जब 2019 है तो आप लोग बताइएगा कि 1947 से अब तक हमें वृक्षों की, वृक्षों में कमी आई है या वृद्धि हुई है। आप लोगों के क्वेश्चन छोड़ दिया हूँ। तो दोस्तों देखिए, अच्छा बता देता हूँ कि दो हज़ार उन्नीस, उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के 2019 के बीच में वृक्षों की क्या हुई, परसेंटेज में वृद्धि हुई है। अब आप कहोगे कि वृक्षों की अंधाधुंध कटाई हो रही है फिर भी वृक्षों बढ़ रहे हैं। नहीं नहीं, वृक्ष तो बढ़ नहीं रहे हैं, वृक्ष क्या हो रहे हैं, घट रहे हैं। लेकिन जो हमारी आंकड़ा है, हमारी जो जारी करना का, जारी करने का परिभाषा है, वही बदल दिया गया है। जैसे देखिए क्या है कि उस समय क्या है कि 1947 में क्या हुआ है कि वृक्षों की संख्या तो बहुत अधिक थी। अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि तेरह, ग्यारह परसेंट ही वृक्ष थे, लेकिन इस समय कितने हैं, इस समय कितने हैं, इक्कीस, इक्कीस परसेंट ओवरऑल देख सकते हैं, इक्कीस परसेंट, हालांकि इक्कीस दशमलव सेवन नाइन परसेंट ही है। तो इक्कीस परसेंट जब इस समय है और उस समय कितने हैं, ग्यारह परसेंट है, और वृक्षों की कटाई क्या हुई है, बहुत अधिक हुई है। वृक्षों की कटाई क्या हुई है, बहुत अधिक हुई है। लेकिन हमारी जो परसेंटेज है, ये परसेंटेज कैसे बढ़ गया, तो इसका मेन वजह क्या है कि जैसे कह सकते हैं एक प्रकार से कि जब ग्यारह परसेंट हमारे भारत में वनों की स्थिति थी और वनों की स्थिति ग्यारह परसेंट थी और तैंतीस परसेंट ओवरऑल वृक्षों की स्थिति रहनी चाहिए। तो जब हमारी संयुक्त बैठक होती थी तो हमारे देश के प्रधानमंत्री को थोड़ी सी डांट पड़ती थी कि क्यों आपके देश में इतना कम है और जिसका तैंतीस परसेंट था उसको तो शाबाशी मिलती थी। तो यहाँ के प्रधानमंत्री ने क्या किया कि उन्होंने वन सर्वेक्षण रिपोर्ट को जारी किया कि भाई साहब देखिए हमारे देश में वनों की क्या है, प्रतिशतता कम है, अब इसको आप लोग बढ़ाइएगा, अब चाहे जिस प्रकार से बढ़ाइएगा। तो अब वो तो पेड़ को लगा के तो, लगा करके तो बढ़ाएंगे नहीं। उन्होंने किया क्या, एक काम किया कि पहले जो परिभाषा अपना, अपना बदल दिए। जो पहले परिभाषा थी एक किलोमीटर, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर, यानी कि एक एक किलोमीटर के क्षेत्र भर में, एक एक किलोमीटर के एरिया भर में यदि कहीं वृक्ष है तो उसको तो वन के आ, कह सकते हैं वन में शामिल किया जाता था। लेकिन इन्होंने किया क्या कि अब यदि कहीं भी सिंगल पेड़ भी है, सिंगल क्या है पेड़ भी है, तो उसको भी वन में जारी कर लिए। अब सिंगल पेड़ भी है उसको वन में जारी कर लिए। और पहले क्या होता था कि एक किलोमीटर लंबा, एक किलोमीटर चौड़ा और एक किलोमीटर कह सकते हैं एक एक किलोमीटर और एक वर्ग फीट में क्या होता है, एक वर्ग मीटर में, सॉरी एक वर्ग किलोमीटर में क्या होती थी, यदि वृक्ष होती थी तो उसको वन में शामिल किया जाता था। लेकिन अब क्या है, वहीं बदल करके क्या क्या दिया गया है कि यहीं यदि कहीं सिंगल पेड़ भी है तो भी वन में शामिल हो गया है। आप लोग सड़क के किनारे जाते होंगे तो आप लोग देखते होंगे कि सड़क पर जो पेंट करके लिखा रहता है वन विभाग, आ, वन विभाग में लिखा रहता है, इस प्रकार से लिखा रहता है। तो यानी कि वो भी सब वन में ही शामिल हो गए हैं। लेकिन पहले क्या होता था कि एक किलोमीटर लंबा और एक किलोमीटर चौड़ा यदि कहीं वृक्ष है तो वहाँ पर वन को शामिल किया जाता था। तो इन्होंने क्या किया, अपनी परिभाषा को ही बदल दिया गया। जैसे कह सकते हैं, एक थोड़ी सी छोटी सी एग्जाम्पल के रूप में बता सकता हूँ कि जैसे कि एक कोचिंग में क्या है, सौ एक हज़ार लोग पढ़ते हैं और एक हज़ार लोग पढ़ते हैं और वहाँ के टीचर क्या करते हैं कि उन्होंने बताया, एक टेस्ट लिया, एक टेस्ट लिया और बताया कि यहाँ पे यदि जो कोई भी 99% स्कोर करेगा उसको क्या करेंगे हम लोग, और कि उसको तेज में घोषित करेंगे। तो क्या कितना हुआ, एक हज़ार हुआ, तो हमारा हो गया दस लोग मान लेते हैं कि पास हो गए, दस लोग हमारे क्या हो गए, तेज हो गए। लेकिन क्या हुआ, दूसरा कोचिंग वाला तो हंस रहा है कि उसके यहाँ दस ही लोग तेज हैं। तो फिर इन्होंने किया क्या कि हमारे कोचिंग में जो लोग अस्सी परसेंट लाते हैं वो तेज हो गए, तो अब और स्कोर बढ़ गया और लड़कों का स्कोर बढ़ गया। फिर देखा कि हमारे स्कूल में तो कम ही है। फिर इन्होंने क्या किया कि जो कोचिंग में शामिल भी हो जाते हैं, टेस्ट में शामिल भी हो जाते हैं, वो लोग भी तेज हैं। तो अब क्या होगा कि यहाँ से हमारा तेज की संख्या में वृद्धि नहीं हुई, हमारी पढ़ाई तो वही होगी, लेकिन तेज का परिभाषा बदल दिया गया तो हमारा ऑटोमेटिक वृद्धि हो गए लड़कों की संख्या में। अब चलते हैं आगे, थोड़ा सा देखिएगा, forest research centre, forest research centre F R C. अब देखिए फॉरेस्ट रिसर्च सेंटर क्या है कि इसका जो मुख्यालय है, मुख्यालय ये भी देहरादून में, हालांकि यही है भारतीय वन संरक्षण फॉरेस्ट रिसर्च सेंटर कहाँ पे है, तो देहरादून में है। कभी-कभी इसका आ, कह सकते हैं कि फुल नेम पूछ लिया जाता है कि एफ आर सी में आ, सी का मतलब क्या होता है, तो फॉरेस्ट रिसर्च सेंटर। अच्छा, अब आगे चलते हैं, भारतीय वनस्पति संस्थान, भारतीय वनस्पति संस्थान। तो भारतीय वनस्पति संस्थान कहाँ पे है, ये जो देख रहे हैं ना, ये कोलकाता, यही में क्या है, कोल रियल, ये क्या है, यहीं पर क्या है, भारतीय वनस्पति भारतीय वनस्पति संस्थान है। कहाँ पे है, तो कोलकाता में है। अब देखिए उपग्रह कौन सा है, किस उपग्रह के द्वारा जो देहरादून में बैठे सर्वेक्षण के द्वारा पूरा भारत की सर्वेक्षण होती है, तो वह है रिसोर्ट सेट टू के द्वारा। अब आगे चलते हैं, वन की स्थिति कितनी है, इसमें वर्तमान में वन की स्थिति कितनी हुई है, तो वन में वर्तमान में वन की स्थिति कितनी हुई है, इक्कीस दशमलव सेवन नाइन परसेंट। इसको, इस डाटा को याद कर लीजिएगा, आने वाले 2021 के बीच में यही पूछा जाएगा। अब बात आती है कि इसके पहले कौन सा आ, इसके पहले कौन सा आ, कह सकते हैं डाटा जारी हुआ था, तो सन 2017 में एक डाटा जारी किया गया था। अब पूछेगा कि 2017 में जो डाटा जारी किया था उसके और 2019 में जो डाटा जारी हुआ है उसमें वनों की प्रतिशतता में कितनी परसेंट की वृद्धि हुई है, तो वनों की प्रतिशतता में कितनी परसेंट की वृद्धि हुई है, जीरो पॉइंट फिफ्टी सिक्स यानी five seven percent, zero point five six percent यही क्या हुई है, डाटा जारी हुई है। आ, कितना वृद्धि हुआ है, तो zero point five six percent वृद्धि हुआ है किसमें, वनों की प्रतिशतता में। अब देखिए आगे चलते हैं कि वन का विस्तार कितना है, तो वन का विस्तार है सात लाख बारह हजार चार सौ उनचास किलोमीटर स्क्वायर, यानी कि सात लाख बारह हजार दो सौ दो सौ उनचास किलोमीटर क्षेत्रफल में क्या हुआ है, हमारी वन की स्थिति है। अब देखिए आगे चलते हैं कि सबसे कम परसेंट वाला राज्य, सबसे कम कहाँ पे कह सकते हैं परसेंट में सबसे कम कहाँ पे वृक्ष है, तो आप लोग देख लीजिएगा कि जो हरियाणा हरियाणा है तीन दशमलव बासठ परसेंट है और पंजाब में क्या है तीन दशमलव सड़सठ परसेंट यानी कि बासठ सड़सठ। इसमें थोड़ा सा नाम नाम मात्र का अलग हुआ है, यानी कि जो हमारी पंजाब है दो हज़ार सत्रह के अनुसार दो हज़ार सत्रह में जो डाटा जारी किया था उसके अनुसार जो पंजाब में सबसे कम वृक्ष हुआ करता था, लेकिन जो अब दो हज़ार उन्नीस का जारी हुआ है उसमें क्या है, पंजाब दूसरे नंबर पर आ चुका है। सबसे कम पूछेगा तो हरियाणा है। अब याद कैसे करोगे, थोड़ी सी यहाँ से देख लेते हैं, एक प्रकार से टिप्स ले लेते हैं। जो हरिया हरियाणा है, हरियाणा में क्या है कि नाम तो हरियाणा है, नाम हरियर है, लेकिन वृक्षों में संख्या में क्या है, कम है, यानी कि हरियर। हरियर क्या है हमारा वृक्षों, मतलब कि यहाँ यहाँ पर क्या हो गया कि वृक्षों की संख्या में कमी है, सबसे कमी है। हरियर से क्या करेंगे कि हरियर है, नाम तो अधिक है, हरा भरा है, लेकिन काम क्या है, सबसे कम है। उसके बाद में पंजाब है। अब देखिए सब आगे चलते हैं कि सबसे अधिक परसेंट में, यानी यहाँ यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि जो सबसे अधिक परसेंट में राज्य कौन सा है, और वहाँ पे क्या देखेंगे कि सबसे अधिक क्षेत्रफल में राज्य कौन सा है।
तो सबसे सबसे अधिक परसेंट वाला राज्य कौन सा है, तो कौन सा है, मिजोरम है। मिजोरम में कितनी है, पचासी परसेंट क्या है, वन है, यानी कि सौ बीघे ज़मीन में पचासी बीघे ज़मीन में क्या है, वन की स्थिति है। और अरुणाचल प्रदेश में देखेंगे तो सेवन नाइन परसेंट वन की स्थिति है। मेघालय में देखेंगे तो मेघालय में सेवन सिक्स परसेंट की कमी है और सेवन सिक्स परसेंट क्या है, वन है। और मणिपुर में सेवन फाइव परसेंट और नागालैंड में भी सेवन फाइव परसेंट। इस प्रकार से इसको क्रम को पूछ लिया जाता है कि 2019 डाटा के अनुसार सबसे ज़्यादा परसेंट वनों में परसेंट सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, तो है आपके मिजोरम। सेकेंड नंबर पर पूछेगा तो कहाँ है, तो अरुणाचल प्रदेश में। इस प्रकार से पूछेगा, हालांकि दो तीन डाटा याद कर लीजिएगा, हो जाएगा उतने में। अब देखिए ये तो हमारा परसेंट के हिसाब से हो गया है, और ये क्या हो गया, सबसे अधिक क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे ज़्यादा कहाँ पे क्षेत्रफल है। जैसे देखिए एक प्रकार से कि इसके पास में कितना है, चार बीघा जमीन है, और उसमें से हमारा एक बीघा जमीन में यदि पेड़ पौधा लगा दिया तो कितना इसका परसेंट बना, तो two five percent, two five percent में क्या है, वन है। लेकिन यदि इसके पास में क्या है, पचास एकड़ जमीन है, पचास बीघा जमीन है, और उसमें से क्या हमारा दो बीघा जमीन को यदि क्या करता है, वन लगाता है, तो इसका टोटल ओवरऑल कितना परसेंट बना, चार परसेंट। यानी कि इससे तो ज़्यादा लगा रहा है, लेकिन क्या है कि परसेंटेज में क्या है, कमी है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि क्षेत्रफल के अनुसार क्षेत्रफल में सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में। आप लोग जानते होंगे मध्य प्रदेश यही है, मध्य प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में क्या है, सेकेंड नंबर में अरुणाचल प्रदेश देखते होंगे, यहाँ पे क्या है, अरुणाचल प्रदेश है। और छत्तीसगढ़ कहाँ पे है, छत्तीसगढ़ जस्ट कह सकते हैं मध्य प्रदेश के बगल में ही छत्तीसगढ़ है। और उड़ीसा कहाँ पे है, उड़ीसा इसके जस्ट नीचे है, पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल के कह सकते हैं नीचे क्या है, उड़ीसा है। और महाराष्ट्र कहाँ पे है, महाराष्ट्र यहाँ पे है, और महाराष्ट्र में सबसे कह सकते हैं चौथे पाँचवें नंबर पर क्या है, महाराष्ट्र में परसेंटेज के हिसाब से, क्षेत्रफल के हिसाब से है। अब देखिए सबसे अधिक परसेंट में राज्य में जो है मिजोरम, मिजोरम कौन सा है, मिजोरम बस यही वाला, कहाँ मिजोरम है भाई साहब, त्रिपुरा और मिजोरम, जो ये अंगूठे जैसा देश देख रहे हो ना, यही मिजोरम है। मिजोरम में कितना है, eighty five percent, eighty five percent. आप लोग देख देखेंगे कि जो हमारा पूर्वोत्तर पूर्वोत्तर राज्य है, और पूर्वोत्तर राज्य में क्या है, पहाड़ियाँ बहुत हैं। जब पहाड़ियाँ बहुत होंगी तो वहाँ क्या होगा, खेती करने योग्य तो होगा नहीं, तो वहाँ पे क्या होगा, वृक्ष की परसेंटेज बहुत अधिक होगी। तो हमारा क्या है, पचासी परसेंट वही मिजोरम हो गया। और उसके बाद में अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश कह सकते हैं कि सेकेंड नंबर पर परसेंटेज में भी है और क्षेत्रफल में भी, दोनों में क्या है, अरुणाचल प्रदेश सेकेंड नंबर पर है। और उसके अलावा क्या है, मेघालय हमारा हो गया। मेघालय आप लोग जानते होंगे, मेघालय तो बस यही में है, मेघालय हो गया। और क्या हो गया, मणिपुर और नागालैंड। मणिपुर हमारा क्या हो गया, मणिपुर यहाँ पर हो गया, नागालैंड यहाँ पर हो गया। यानी कि कह सकते हैं इसमें जो हुआ है, इसमें सभी जो हुआ है सब पूर्वोत्तर राज्य में ही वृद्धि देखने को मिलता है। अब बस इतना था। और देखिए थोड़ा सा यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि जो हमारा देहरादून था, देहरादून देहरादून हमारा कहाँ पे है, यहाँ पे है। आ, तो मस्त हो गया और उम्मीद चाहूँगा कि आप लोगों को समझ में आ चुका होगा। तो दोस्तों यदि अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग करने के लिए। सो दोस्तों एक कमेंट तो ज़रूर कर दीजिएगा और बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, all the best, bye bye.